नमस्कार दोस्तों, Test Kitab में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ Sunny Yadav। आज हम भारतीय संविधान में शुरुआत करेंगे भाग पाँच की। इससे पहले हमने जो कक्षा हुई थी हमारी, उसमें हम भाग चार के तक पढ़ चुके थे और भाग चार, तीन, दो और एक, और उससे पहले जो संविधान का निर्माण था अनुसूची भाग, तो वो सभी चीज़ों की जो थी वो हम बात कर चुके थे। तो आज हम बात करेंगे भाग पाँच की। तो भाग पाँच में क्या है, तो संघ की शासन व्यवस्था, जो सेंट्रल गवर्नमेंट है, संघ सरकार है, जो भारत सरकार है, उसकी शासन व्यवस्था के विषय में बताया गया है। और ये है अनुच्छेद बावन से लेकर एक सौ इक्यावन तक। भाग पाँच अति महत्वपूर्ण भाग है, तो उस भाग को ध्यानपूर्वक पढ़ेंगे हम। तो भाग पाँच यानी कि संघ की शासन व्यवस्था। तो आपने एक चीज़ सुनी होगी कि आपने सुना होगा कि जो लोकतंत्र होता है, कि लोकतंत्र के कितने स्तंभ होते हैं। तो लोकतंत्र के याद रखोगे हमेशा तीन स्तंभ होते हैं, और वो तीन स्तंभ कौन-कौन से होते हैं, वो होते हैं कार्यपालिका, विधायिका और न्यायपालिका। ये तीन स्तंभ होते हैं लोक लोकतंत्र के। यानी जिस देश में लोकतंत्र होगा उसमें तीन स्तंभ पाए जाएंगे। और कभी आपने सुना होगा कि लोकतंत्र का चौथा स्तंभ किसे माना जाता है, तो माना जाता है मीडिया को, प्रेस को। तो आज हम लोकतंत्र के उन्हीं तीनों के तीनों जो स्तंभ हैं उनके विषय में बात करेंगे। देखिए, भाग पाँच अनुच्छेद बावन से लेकर एक सौ इक्यावन तक है। क्या चीज़ है इसमें? संघ की शासन व्यवस्था। तो इस भाग पाँच को हमने चार हिस्सों में डिवाइड कर लिया, और जो चार हिस्सों में डिवाइड करा वो किस किस में करा? कार्यपालिका, विधायिका, न्यायपालिका। तीन स्तंभ तो ये हो गए। और एक संस्था है कैग, जिसे सी ए जी यानी controller and auditor general of India के नाम से जाना जाता है। तो अब देखो, भाग पाँच था बावन से लेकर एक सौ इक्यावन तक। कार्यपालिका कहाँ से कहाँ तक है? तो बावन से लेकर अठहत्तर तक है। विधायिका 79 से लेकर 123 तक है। न्यायपालिका 124 से लेकर 147 तक है और कैग 148 से लेकर एक सौ इक्यावन तक। यानी भाग पाँच को हमने चार हिस्सों में डिवाइड कर लिया। आपसे पूछ लेगा कि संघ की कार्यपालिका किस अनुच्छेद से लेकर किस अनुच्छेद तक है, तो आपको पता होना चाहिए कि बावन से लेकर अठहत्तर तक है। आपसे पूछ लेगा संघ की न्यायपालिका किस अनुच्छेद से लेकर किस अनुच्छेद तक है, तो आपको पता होना चाहिए 124 से लेकर एक सौ सैंतालीस तक। तो आइए अब देखते हैं, जैसे कार्यपालिका है तो बावन से अठहत्तर तक कार्यपालिका के अंतर्गत क्या क्या है? राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, मंत्रिपरिषद और महान्यायवादी। यानी ये सारी की सारी चीज़ हम कार्यपालिका में पढ़ेंगे बावन से लेकर अठहत्तर तक। विधायिका की अगर बात करें तो उसके अंतर्गत संसद आती है, जिसके अंतर्गत हम लोकसभा और राज्यसभा पढ़ते हैं। न्यायपालिका की बात करें तो इसके अंतर्गत हम सर्वोच्च न्यायालय सुप्रीम कोर्ट के विषय में पढ़ेंगे, और कैग खुद एक संस्था है तो कैग के विषय में पढ़ेंगे, इसमें और कुछ नहीं है। तो अब हम शुरू करेंगे, सबसे पहले क्या शुरू करेंगे? कार्यपालिका। और कार्यपालिका में सबसे पहले क्या शुरू करेंगे? राष्ट्रपति। तो आइए अब देखते हैं राष्ट्रपति। देखिए, कार्यपालिका थी बावन से लेकर अठहत्तर तक, और उस कार्यपालिका के अंदर ही क्या था? राष्ट्रपति।
तो जो राष्ट्रपति है वो अनुच्छेद बावन से लेकर बासठ तक है, क्योंकि बावन से लेकर अठहत्तर तक क्या है, क्या कार्यपालिका है, और कार्यपालिका में क्या है, राष्ट्रपति भी है, उपराष्ट्रपति, मंत्रिपरिषद या महान्यायवादी, ये अठहत्तर तक है। लेकिन अगर राष्ट्रपति देखें तो राष्ट्रपति बावन से लेकर बासठ तक है। तो आइए अब देखते हैं राष्ट्रपति के जो आर्टिकल्स हैं, जो अनुच्छेद है, उनके संबंध में। अगर अनुच्छेद बावन की बात करें तो अनुच्छेद बावन कहता है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा, राष्ट्रपति एक होगा, दो, तीन या दस नहीं होंगे। उसके बाद बात करें तो अनुच्छेद तिरपन की, तो अनुच्छेद तिरपन में लिखा हुआ है कि संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होगी और वह इसका प्रयोग स्वयं या अपने अधीनस्थों के द्वारा करेगा। यानी कि जो संघ सरकार है, सेंट्रल गवर्नमेंट है, उसकी जो कार्यपालिका शक्ति है वो किसमें निहित का मतलब उसके अंदर समाहित, यानी उसके पास होना, तो वो शक्ति किसके पास होगी? वो शक्ति होगी राष्ट्रपति के पास। तो वो इस शक्ति का प्रयोग तो स्वयं करेगा या अपने अधीनस्थ अधिकारियों के द्वारा। अधीनस्थ होता है इसके नीचे काम करने वाला। और आप याद रखोगे राष्ट्रपति का जो अधीनस्थ होता है हमेशा वो प्रधानमंत्री होता है, यानी जो राष्ट्रपति का अधीनस्थ होता है वो प्रधानमंत्री होता है। और राष्ट्रपति कभी भी अपनी शक्तियों का प्रयोग स्वयं नहीं करता, उसकी शक्तियों का प्रयोग हमेशा प्रधानमंत्री करते हैं, करता है। तो ये बात आप याद रखेंगे। उसके बाद बात करें अनुच्छेद चौवन की, तो अनुच्छेद चौवन में है राष्ट्रपति का निर्वाचन। राष्ट्रपति का निर्वाचन यानी कि राष्ट्रपति के चुनाव के संबंध में। देखिए इसमें लिखा हुआ है कि राष्ट्रपति का निर्वाचन अप्रत्यक्ष निर्वाचक, अप्रत्यक्ष निर्वाचन द्वारा निर्वाचक मंडल द्वारा होता है, जिसमें संसद व राज्य विधानसभा के केवल निर्वाचित सदस्य भाग लेते हैं। बात को समझिए, यानी जो अनुच्छेद हमारा चौवन था उसमें राष्ट्रपति के चुनाव के विषय में बताया गया, तो उसमें कहा गया कि जो राष्ट्रपति का चुनाव होगा, पहली बात कैसा होगा, अप्रत्यक्ष, इनडायरेक्ट। उस प्रत्येक चुनाव को अप्रत्यक्ष चुनाव कहा जाता है जिसमें जनता वोट नहीं डालती। तो आपको पता है कि राष्ट्रपति के चुनाव में जनता वोट नहीं डालती, तो राष्ट्रपति का चुनाव कैसा हुआ, अप्रत्यक्ष हुआ, इनडायरेक्ट हुआ। उसके बाद ये कहा गया जब जनता नहीं वोट डालेगी तो क्या होगा, एक निर्वाचक मंडल होगा, यानी चुनने वाला का एक समूह होगा। तो समूह में कौन कौन होगा, संसद व राज्य विधानसभा के निर्वाचित सदस्य। संसद, आपको पता है कि संसद का निर्माण किससे होगा, संसद के दो सदन है, लोकसभा और राज्यसभा, यानी लोकसभा, राज्यसभा और विधानसभा के सदस्य। कैसे सदस्य, निर्वाचित, इलेक्टेड। तो आप याद रखेंगे जी कि जो राष्ट्रपति का चुनाव है उसमें वोट कौन डालेंगे, एमपी, और जो संसद के सदस्य उन्हें क्या बोलते हैं, एमपी, और विधानसभा के सदस्यों क्या बोलते हैं हम, एमएलए। तो ये बात याद रखेंगे, एमपी और एमएलए। और विधानमंडल के सदस्यों को बोलते हैं एमएलसी। तो याद रखेंगे एमएलसी वोट नहीं डालेंगे, केवल एमपी और एमएलए, और वो भी कैसे एमपी एमएलए, निर्वाचित, इलेक्टेड, जो जनता द्वारा चुने गए।
उसके बाद अनुच्छेद पचपन की बात करें तो अनुच्छेद पचपन में लिखा हुआ है राष्ट्रपति की निर्वाचन पद्धति। निर्वाचन पद्धति का मतलब चुनने का तरीका, यानी वोट कैसे गिरेगी। तो इसमें लिखा हुआ है कि राष्ट्रपति का चुनाव अनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति के अनुसार एकल संक्रमणीय गुप्त मतदान प्रणाली के द्वारा होगा। यानी इसका मतलब यह है, गुप्त का मतलब राष्ट्रपति का जो चुनाव होगा उसमें जो वोटिंग होगी वो सीक्रेट होगी, यानी किसने किसे वोट दी। उसके बाद है, देखिए लंबी चौड़ी बात लिखी है, अनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति के अनुसार एकल संक्रमणीय। ये सिंपल सी बात इसका ये है कि राष्ट्रपति के चुनाव में जितने भी कैंडिडेट खड़े होंगे, वोटर प्रत्येक कैंडिडेट को वोट देगा और वो रेफरेंस के हिसाब से देगा। देखिए मान लीजिए चार कैंडिडेट खड़े हैं राष्ट्रपति के चुनाव में, तो जो वोट घेरने वाला होगा वो चारों व्यक्तियों को वोट देगा, लेकिन वोट वो देगा प्रेफरेंस के हिसाब से देगा, चॉइस के हिसाब से देगा। मान लीजिए राष्ट्रपति के चुनाव में व्यक्ति खड़े ए बी सी डी, अब कोई व्यक्ति वोट डालने के लिए गया तो उसकी इच्छा हुई कि राष्ट्रपति बनना चाहिए डी, तो वो डी के सामने क्या लिख देगा, एक लिख देगा। यानी राष्ट्रपति का चुनाव कभी भी वोटिंग मशीन से नहीं होगा, हमेशा बैलेट पेपर से होगा, आपको एक पेन दिया जाएगा, उसके सामने एक लिख देगा। अब उसकी इच्छा हुई कि मेरी दूसरी जो चॉइस है वो बी है, तो बी के सामने वो दो नंबर लिख देगा। अब तीसरी चॉइस हुई उसकी सी, तो सी के सामने तीन लिख देगा। चौथी चॉइस हुई ए, तो ए के सामने वो चार लिख देगा। यानी कहने का मतलब है वोट एक ही होगी लेकिन मिलेगी सभी को। उसके बाद इसमें लिखा है राष्ट्रपति के चुनाव में निश्चित कोटा प्राप्त करने वाला सदस्य चुनाव जीतता है। देखिए राष्ट्रपति के चुनाव में हमेशा वही व्यक्ति वही व्यक्ति चुनाव जीतेगा जिसे कोटा मिलेगा। और कोटा क्या है, कुल स, कुल डाले गए वैध मतों, वैध मत बटे दो और प्लस एक। देखिए जितनी भी वोट डाली है, मान लीजिए राष्ट्रपति के चुनाव में वोट डाली है एक हज़ार, तो एक हज़ार को भाग दे देंगे दो से और प्लस कर देंगे एक। जिस व्यक्ति को 501 वोट मिलेगी वही राष्ट्रपति का चुनाव जीतेगा। सिंपल शब्दों में कह सकते हैं 50% प्लस एक, जिसे 50% प्लस एक वोट मिलेगी वही राष्ट्रपति का चुनाव जीतेगा। इसका न्यूनतम कोटा है, यानी इतनी वोट हर हाल में प्राप्त करनी होगी। उसके बाद नेक्स्ट बिंदु देखें तो नेक्स्ट बिंदु हमारा राष्ट्रपति के चुनाव में नामांकन भरने के लिए पंद्रह हजार रुपये जमानत राशि के रूप में आरबीआई में जमा करने होते हैं तथा कम से कम पचास मतदाताओं द्वारा प्रस्ताव तथा पचास मतदाताओं द्वारा नामांकन पत्र का समर्थन करना चाहिए। देखिए अगर आपको राष्ट्रपति का चुनाव लड़ना है तो आपको पंद्रह हजार रुपये जमानत राशि के रूप में आरबीआई यानी कि जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया में जमा करने होंगे। वो जमानत राशि के रूप में होगा। अब देखिए जमानत राशि क्या है। मान लीजिए आप राष्ट्रपति का चुनाव लड़ रहे हैं तो आपको पंद्रह हज़ार रुपये आरबीआई में जमा करने होंगे। मान लीजिए दस व्यक्ति हैं, दस व्यक्ति चुनाव लड़ रहे हैं तो उन्हें पंद्रह पंद्रह हज़ार रुपये चुनाव जो है जमानत राशि के रूप में आरबीआई में जमा करने होंगे। अब अब देखिए अगर मान लीजिए टोटल वोट पड़ी, कुल वोट पड़ी, अगर कुल वोट का किसी व्यक्ति को एक बटा छः वोट मिल जाता है एक बटा छः या एक बटा छः से ज़्यादा, तो उसकी जमानत बच जाती है, यानी कि उसके पंद्रह हज़ार रुपये वापस कर दिए जाएँगे। लेकिन यदि किसी व्यक्ति को एक बटा छः से एक भी वोट कम मिलती है तो उसकी जमानत जब्त हो जाएगी, यानी कि उसके जो पंद्रह हज़ार रुपये वो जब्त हो जाएँगे, वो सरकार के हो जाएँगे। तो इसमें एक बात तो बताई गई है, दूसरी बात ये बताई गई है, जब व्यक्ति पर्चा भरेगा तो कम से कम पचास मतदाता प्रस्तावक होने चाहिए उसके, और पचास मतदाता जो है उसका नामांकन पत्र का समर्थन करना चाहिए, यानी सौ व्यक्ति चाहिए हमें नामांकन पत्र भरने के लिए। व्यक्ति से मतलब है मतदाता, और मतदाता से मतलब है जो व्यक्ति राष्ट्रपति के चुनाव में वोट डालते हैं, यानी कि आपको सौ M P M L A चाहिए अगर आपको राष्ट्रपति के चुनाव में चुनाव लड़ना है, यानी पर्चा भरना है। इसका मकसद ये है केवल जो सीरियस कैंडिडेट है वही चुनाव लड़ सके, यानी कि जिसकी मर्जी हुई कि वही राष्ट्रपति के चुनाव लड़ने लगे कि भाई अगर आप सौ मतदाता भी नहीं ला पा रहे तो आप राष्ट्रपति के चुनाव क्या लड़ोगे? भाई वोट डालने वाले क्या है, वोट डालने वाले तो वही है, तो अगर आप सौ भी व्यक्ति नहीं कर पा रहे तो आप चुनाव क्या लड़ोगे? तो उसका मकसद ये है कि जो सीरियस कैंडिडेट है वही चुनाव लड़ सके। उसके बाद अगले अनुच्छेद पर चलते हैं, तो अनुच्छेद है छप्पन। तो अनुच्छेद छप्पन में देखते हैं राष्ट्रपति की पदावधि। पदावधि का मतलब पद की अवधि, कि वो कितने टाइम तक पद पर रहेगा। तो उसकी पदावधि सभी को पता है कितना है, पाँच वर्ष। और पाँच वर्ष कब से? शपथ ग्रहण से। ये नहीं कि वो चुनाव जीत गया जिस दिन रिजल्ट आ गया उसी दिन से पाँच साल, नहीं, जिस दिन वो शपथ ले लेगा उस दिन से पाँच साल काउंट हो गए। उसके बाद पुनर्निर्वाचन के लिए पात्रता, तो पुनर्निर्वाचन मतलब दोबारा चुनाव लड़ने के लिए, तो उसमें भारत में राष्ट्रपति के पुनर्निर्वाचन की कोई सीमा नहीं है। आप राष्ट्रपति के चुनाव एक बार लड़िए, दो बार लड़िए, दस बार लड़िए, दो बार जीतिए, दस बार जीतिए, बीस बार जीतिए, कोई लिमिटेशन नहीं है आपके। उसके बाद बात करें अनुच्छेद अट्ठावन, तो अनुच्छेद अट्ठावन में है राष्ट्रपति बनने की योग्यता, यानी अगर आपको राष्ट्रपति बनना है तो आपकी क्या योग्यता होनी चाहिए। पहली योग्यता है भारत का नागरिक हो, दूसरी है न्यूनतम आयु पैंतीस वर्ष हो, तीसरी है लोकसभा का सदस्य निर्वाचित होने की योग्यता रखता हो, और चौथी है किसी लाभ के पद पर न हो। अब देखिए लाभ का पद क्या है, जितनी भी सरकारी नौकरियां हो सभी लाभ के पद के हैं। अगर आप एक चपरासी भी हो तो वो लाभ का पद माना जाएगा, अगर लेकिन अगर आप मंत्री हो तो लाभ के पद में नहीं आएगा। उसके बाद देखिए अनुच्छेद उनसठ, राष्ट्रपति पद के लिए शर्तें। इसमें शर्तें बताई गई हैं, इसमें कुछ शर्तें हैं कि वो लाभ के पद पर ना उसी प्रकार की हैं। तो अब याद रखेंगे उनसठ में क्या है शर्तें। उसके बाद बात करें अनुच्छेद साठ, राष्ट्रपति के पद की शपथ। जो राष्ट्रपति जो शपथ लेगा वो शपथ कौन दिलाएगा, तो राष्ट्रपति को शपथ भारत का मुख्य न्यायाधीश दिलाता है। जो सुप्रीम कोर्ट का सीजेआई होता है, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, वो शपथ दिलाने का कार्य करता है। मान लीजिए अगर वो अनुपस्थित है, वो बीमार है या नहीं आ सकता, तो ऐसी कंडीशन में जो सुप्रीम कोर्ट का जो वरिष्ठ न्यायाधीश होगा, जो उसके बाद सीजेआई के बाद जो दूसरे सेकंड नंबर पे होगा, वो शपथ दिलाने का कार्य करेगा।
उसके बाद अनुच्छेद इकसठ अनुच्छेद इकसठ में राष्ट्रपति के विरुद्ध महाभियोग। देखिए, महाभियोग क्या होता है? राष्ट्रपति को पद से हटाने की प्रक्रिया को महाभियोग कहा जाता है। मान लीजिए हमें राष्ट्रपति को पद से हटाना है, पाँच साल से पहले पद से हटाना है, तो समझो हटाने की जो प्रक्रिया है उसे क्या कहा जाता है? महाभियोग। तो याद रखेंगे महाभियोग किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद इकसठ में है। तो इसमें राष्ट्रपति के विरुद्ध महाभियोग संसद के किसी भी सदन में लाया जा सकता है, ये लोकसभा में ले आइए या राज्यसभा में ले आइए। उसके बाद है महाभियोग लाने से चौदह दिन पूर्व राष्ट्रपति को सूचित करना अनिवार्य है, यानी आपको चौदह दिन पहले राष्ट्रपति को सूचना देना अनिवार्य होगा कि हम आपके विरुद्ध महाभियोग ला रहे हैं। तो ये आप बात याद रखेंगे। उसके बाद बात करें अनुच्छेद बासठ की, तो अनुच्छेद बासठ में है राष्ट्रपति के पद की रिक्तता की पूर्ति, यानी कि राष्ट्रपति का पद अगर रिक्त हो गया, खाली हो गया, तो उसकी पूर्ति किस प्रकार से होगी। तो उसमें लिखा है यदि समय से पूर्व राष्ट्रपति का पद रिक्त हो जाता है तो छः माह के अंदर उसे भर लिया जाना चाहिए। यानी अगर मान लीजिए राष्ट्रपति के पद पर रहते मृत्यु होगी तो जो नया राष्ट्रपति है, यानी जो नया राष्ट्रपति चुन के आ जाना चाहिए वो छः महीने के अंदर। देखिए पद को खाली तो छोड़ नहीं सकते, कार्यवाहक राष्ट्रपति तो हम उसी समय चुन लेंगे, लेकिन जो नया राष्ट्रपति है वो पाँच, वो जो नया राष्ट्रपति है वो छः महीने के अंदर चुन लिया जाना चाहिए। तो अगर मान लीजिए राष्ट्रपति की मृत्यु होगी तो जो, जो राष्ट्रपति की मृत्यु होगी तो जो उपराष्ट्रपति है भारत का वो कार्यवाहक राष्ट्रपति का काम करेगा। और मान लीजिए कि परिस्थिति कभी ऐसी होगी राष्ट्रपति का पद भी रिक्त हो गया और उपराष्ट्रपति का पद भी रिक्त होगा, तो ऐसी कंडीशन में जो भारत का सीजीआई होगा, जो chief justice of India, supreme court का जो मुख्य न्यायाधीश होगा, वो कार्यवाहक राष्ट्रपति का कार्य करेगा। और मान लीजिए उसका भी पद खाली है अगर, तो करेगा उस समय वरिष्ठ न्यायाधीश, यानी सुप्रीम कोर्ट का जो भी वरिष्ठ न्यायाधीश होगा। ठीक है, तो अनुच्छेद हमारा बासठ था, लास्ट अनुच्छेद था राष्ट्रपति का। उसके बाद नेक्स्ट बिंदु देखें तो इसमें लिखा है वर्तमान में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद है, जो कि चौदहवें नंबर के, यानी इनसे पहले तेरह राष्ट्रपति भारत में और रह चुके, और वेतन पाँच लाख रुपए प्रति माह, यानी इस समय अगर राष्ट्रपति के वेतन की बात करें तो पाँच लाख रुपए प्रति माह राष्ट्रपति का वेतन है। उसके बाद बात करें तो ये आपको एक सूची दी गई है, आपको एक लिस्ट दी गई है, जिस लिस्ट में भारत में जितने भी आज तक राष्ट्रपति रहे हैं उन सभी के नाम दिए गए हैं। इसमें से राजेंद्र प्रसाद, सर्वपल्ली राधाकृष्णन, जाकिर हुसैन, तो उनकी अगर कोई विशेषता रही है, मान लीजिए भारत के प्रथम, भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे, भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति, तो इन सब की विशेषता लिखी गई है, ये सब के नाम हैं, कब से लेकर कब तक रहे। तो ये हमारा टॉपिक था राष्ट्रपति। अभी राष्ट्रपति की शक्तियाँ शेष हैं, जिसमें राष्ट्रपति की सामान्य शक्ति, आपातकालीन शक्ति, न्यायिक शक्ति, तो उन शक्तियों के विषय में जो हमारी अगली क्लास होगी उसमें हम राष्ट्रपति की शक्तियों के विषय में बात करेंगे। ठीक है, तो अगर आपको ये सेशन अच्छा लगा तो आप चैनल को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं। और पीडीएफ अगर आपको प्राप्त करनी है कि संविधान में अब तक जितना भी टॉपिक कराए उनकी पीडीएफ जो है आप टेलीग्राम पर Test Kitab के नाम से चैनल सर्च करेंगे, वहाँ पे सारी की सारी आपको पीडीएफ मिल जाएगी। धन्यवाद।